हेलो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे समयधानिक विधिफास्ट की जो की LLB और BALB Part 1 के स्टुडेंट्स के लिए है तो इसमें हम आज 10 Objective Questions की बात करेंगे अगर आप हमारे चैनल पर नए आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जुरूर करिए और वीडियो ची लेगे तो लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें चलिए बात करते हैं आप जो टी Questions की तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं पहला Question क्या कहता है विधेकों पर राष्ट्रुपती की अनुमती से संबंधित अनुच्छेद है तो यहाँ पर आपको अनुच्छेद बताना है कि विधेकों पर राष्ट्रुपती की अनुमती से संबंधित अनुच्छेद है तो ए विकल्प आपका सही है अनुच्छेद 111 चलिए बात करते हैं दूसरे नंबर क्वेस्चन की दूसरा क्वेस्चन क्या कहता है निम्नलिखित में से कौन सम्मिधान के अनुच्छेद 12 के प्रयोजनों के लिए राजी की परिभासा में आता है तो आपको बताना है कौन सा सही है इसमें देखें A विकल्प में बताया गया कि एक भागिदारी फौर्म B में बताया भारत संचार निगम लिम्नेड C में बताया गया एक सहकारी समिती और D में कहा गया है राष्ट्रिय सिक्षण अनुशंधान और प्रसिक्षण परिशाद तो आप लोग तयार कर लेजिए B विकल्प आपका सही है दूसरे में भारत संचार निगम लिमिटेड याद कर लेजिए भारत संचार निगम लिमिटेड चली आगे वड़ते हैं तीसरे नंबर क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर तीसरे क्या कहता है सरकार दवरा संचालित चिकित्सा मतलब मेडिकल महविद्यालयों में भारती समिधान के अनुछेद 15-1 के अंतरगत आरच्छन विधी मानने होगा तो आपको बताना है चार विकल्ब दिये गया है शही विकल्ब चुनना है इसमें से तो A में कहा गया है चनमस्थान के आधार पर B में कहा गया है कि जाती के आधार पर C में कहा गया है अधिवास के आधार पर और D में कहा गया धर्म के आधार पर तो आपका C विकल्प इसमें सही है अधिवास की आधार पर चलिए आगे बढ़ते हैं चौथे नंबर में चलिए बात करते हैं चौथे नंबर क्वेश्चन की चौथे नंबर क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि भारत के राश्रुपती द्वारा संसद का संयुक्त सत्र आहूत किया गया था तो कब किया गया था यह आपको बताना है इसमें ए विकल्प में कहा गया दहेज प्रतिसेद अधिनियम के लिए फिर बैंक सेवा आयोग अधिनियम के लिए मतलब किसके लिए किया गया था ये चीज और C में कहा गया फोटा के लिए और D में कहा गया उपयुक्त सभी अधिनियम को पारित करने के लिए तो आपको सही विकल बताना है तो आपका चौथा में जो है डी विकल पाप का सही है उपयुक्त सभी अधिनियम को पारित करने के लिए आ गया है हम पाँचवे नंबर क्वेस्चन में पाँचवे नंबर क्वेस्चन क्या कहता है कि भारत का राश्रपती सम्मेक रूप से आहारीत विक्तियों को अपर मतलब अतेरिक्त न्याय मूर्थी नियुक्त कर सकता है A में कहा गया है केवल उच्चन न्यायाले में B में कहा गया है केवल उच्चतम न्यायाले में C में कहा गया है उच्चन न्यायाले तथा उच्चतम न्यायाले दोनों में फिर डी में कहा गया है वे अपर मतलब अतेरिक्त न्याय मूर्जियों की नियुक्ति उच्चितम न्यायाले में नहीं कर सकते हैं तो आपको इसमें से एक विकल्प सही बताना है तो पांचवे नंबर में ए विकल्प आपका बिल्कुल सही है केवल उच्च निया याले में चलिए बात करते हैं आगे छटवे नंबर क्वेशन में आ गये हैं हम छटवे नंबर क्वेशन में छटवे नंबर क्वेशन क्या कहता है कि भारत के सम्मिधान में भारत के सम्मिधान में संसदीय प्रडाली की सरकार की आधार सिला है तो आपको बताना है कौन से अनुच्छेत के अंतरगत जो है भारत के समीधान में संसदीय प्रडाली की सरकार की अधार सिला रखी गई है तो दोस्तों आवाज थोड़ा साब को शोर इधर साइड में हो रहा है तो इसके लिए शोरी तो ध्यान से सुनिएगा छाठवे में आपका B विकल्प सही है अनुच्छेक 75 का 3 चलिए आगे बात करते हैं सात्मा नंबर क्वेश्चन की सात्मा नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि निमने लिखित में से किसे पद और गोपनियता की सपत लेने की आवस्यता नहीं होती है तो A में राज सभा का सभापती फिर B में वित्तमंत्री C में लोग सभा का अध्यच D में राज का राजेपाल तो कौन सा विकल्प सही है इसमें C विकल्प बिल्कुल सही है लोग सभा का अध्यच चलिए आगे बात करते हैं आठवे नंबर क्वेश्चन की आठवे नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि गिरफतार करने वाला प्राधिकारी एक महिला को विधिमान ने कारण होने पर कारण का उलिखित उलेख करके दिन या रात्री किसी भी समय एक महिला पुलीस की अनुपस्थिती में भी गिरफ्टार कर सकता है निमनलिखित वादों में से किसमें उच्चतम न्यायाले ने ऐसा निरणय दिया तो आपको बताना है कि कौन सा वाद है जिसमें उच्चतम न्यायाले ने ऐसा निरणय दिया है A में कहा गया है संतोषडे बनाम अर्चना गुहा B में कहा गया है बीना सेठी बनाम बिहार राजे C में कहा गया है S.C. Legal and Committee बनाम भारत संगे D नंबर में महाराश्टर राज्य बनाम Christian Community Welfare Council of India तो इसमें आठवे में आपका D. विकल बिल्कुल सही है महाराश्टर राज्य बनाम Christian Community Welfare Council of India के बाद में जो है उच्चितम नयाले ने ऐसा निड़े दिया था ठीक है आगे बात करते है 9 नंबर क्वेस्चन की 9 नंबर क्वेस्चन क्या कहता है दोस्तों ध्यान से सुनिएगा निमलेखित बादों में से किस बाद में आपको यहां पे भी बाद ही पूछा गया है कि किस बाद में यह वी निश्चित किया गया है कि रिसी केस नगरपाली का छेतर के अंतरगर अंडे बेचने पर लगाया गया निसेद सम्विधान के अनुच्छेद उननीस एक छा चड़ी लब छा के छा का उलंगन कारी नहीं है तो आपको बताना अनुच्छेद उननीस एक छा का उलंगन कारी नहीं है तो कौन सा नहीं है आपको यह बताना है तो A विकल्प में कहा गया है B.R. इंटरप्राइजेज बनाम उत्तरप्रदेश, B. में कहा गया है O.P. बनाम उत्तरप्रदेश राजे, C. में कहा गया है C.K. जैन बनाम उत्तरप्रदेश राजे, और D. में कहा गया है श्री निवास जनरल ट्रेडर्स बनाम उत्तरप्रदे इस राज्य चलिये आगे बात करते हैं दस्पे नमर केस्टन कि जो की लास्ट केस्टन है इस वीडियो का है कि तो दस्पेन ऊमबर्कोष्टन क्या कहता है दोस्तों समान नागरिक सहिता किस अनुछेद में है समान नागरिक सहिता किस अनुच्छेद में हैं important question समझ में आ रहा है ठीक है तो ध्यान से देखिएगा भई किस अनुच्छेद में अनुच्छेद पूछा गया देखिए A में कहा गया अनुच्छेद 44 के अंतरगत अनुच्छेद 45 के अंतरगत और डी में कहा गया अनुछेद 42 के अंतरगत साध यहां पर बी और सी एक ही विकल बना दिये हैं हमने तो यहां पर आप कि आपका दस्वे में आपका एविकल बिल्कुल सही अनुछेद 44 समान नागरिक सहीता अनुछेद 44 में है ठीक है यह बी और सब्सक्राइब करें तो आपको वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे दोस्तों और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा प्लीज और अपने दोस्तों साथ जादा से जादा से एर करें बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे